एक दिन जंगल में एक हाथी सुर ताल के साथ गाना गाने बैठा। तभी उसके कान में एक मच्छर चला गया तो हाथी गाना छोड़कर कान खुजलाने लगा। उसके बड़े बड़े कान हिलाने से फटफट फटफट तबले जैसी आवाज़ होने लगी। अब हाथी के कान में जो मच्छर बैठा था, वह मौज में आ गया। उसको ऐसा लग रहा था कि कोई ताल दे रहा है और उसने अंदर बैठे गाना शुरू कर दिया। अब यह अनहोनी घटना से हाथी परेशान हो गया। यह घटना का जंगल साक्षी है और जंगल में खड़े पेड़ों को जंगल पूछ रहा है कि भैया आप बताओ, दोनों यानी कि हाथी और मच्छर, दोनों में से अच्छा गायक कौन है? तो यहाँ कवि ने कल्पना की है कि हाथी तो मानो खिलौना बन गया है और पेड़ दर्शक बन के हाथी के साथ हुआ तमाशा देख रहे हैं। यह कविता के कवि हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना।